नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN SAMMAAN के मंच पे। तो हम लोग यहाँ Current Affairs पढ़ रहे थे और यहाँ पे जो हम लोग मैगजीन कवर कर रहे हैं, ये घटना चक्र का जो दृष्टि नाम से मैगजीन आता है वही कवर कर रहे हैं हम लोग। और इसमें सबसे पहले हम लोग जो इसका बेस्ट वन लाइनर होता है वो हम लोग देख चुके हैं टॉपिक वाइज। इसके बाद बहुत सारे लोगों का डिमांड था कि ये मैगजीन पूरे डेप्थ में कराया जाए। तो जैसा कि मैं बता दूं कि ये मैगजीन आप सभी को जो है मेंस और प्री दोनों पर्पज से डिजाइन किया गया है। तो मेंस के बहुत सारे कंटेंट यहाँ पे दिए गए हैं और वैसे में मैगजीन हम डिस्कस कर रहे हैं पूरे डिटेल में। और सबसे पहले हम लोग राष्ट्रीय प्रकरण डिस्कस किए, जो भी जो है लगभग एक साल में बेहतरीन जो घटना घटित हुआ है उनका कलेक्शन हम लोग काफ़ी डिटेल में देख चुके हैं। वो तीन चार पार्ट में आपको अपलोड है। अभी हम लोग अंतर्राष्ट्रीय प्रकरण देख रहे हैं और उसके अंतर्गत सबसे पहले बाईस तेईस के अंतर्गत जो भी घटनाएं घटी हैं उसके ऊपर चर्चा हुआ था। पिछले में हम लोग अंतर्राष्ट्रीय जो है सम्मेलन के ऊपर बात किए थे और आज हम बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय निर्वाचन। साथ साथ एक और टॉपिक इसमें रखेंगे। तो आज हम लोग दो टॉपिक इसमें पढ़ने वाले हैं। तो जो लोग वो लेक्चर नहीं देखे हैं जाके देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में आप जाएंगे BPSC 69 या आप UPPCS RO ARO या Current Affairs 2023 का एक प्लेलिस्ट है, वहाँ पे जाएंगे तो सारा सीक्वेंस में आपको ये वीडियो मिल जाएगा। इसके अलावा इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे तो बहुत सारा कंटेंट, जैसे बिहार वाले बिहार स्पेशल यहाँ पे आपको, और यूपी के लिए यूपी स्पेशल है आपको। साथ ही साथ जो है बिहार के लिए बिहार स्पेशल अभी Current Affairs कराया गया है कुछ ही दिन पहले, ठीक है। उसके अलावा जो है रिवीजन पर्पज से भी यहाँ पे रिवीजन वगैरह कराया गया, टेस्ट सीरीज कराया गया है। बिहार की बात करें BPSC 69 का हो गया, UPPCS RO का हो गया, इससे पहले UPSC के लिए यूपीपीसीएस के लिए टेस्ट सीरीज वगैरह कराया गया है। तो जो भी आपके काम का है, जो भी आप प्रिपरेशन करते हैं वो जाके आप देख सकते हैं। इसके अलावा कोई फीडबैक कमेंट होगा तो आप कमेंट कर सकते हैं। पीडीएफ वगैरह के लिए आप सभी टेलीग्राम ग्रुप जो है ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे ही अंतर्राष्ट्रीय प्रकरण समाप्त होगा आपको पीडीएफ अंतर्राष्ट्रीय का भी मिल जाएगा। अभी तक जितना कराया गया है उसका पीडीएफ आपको दे दिया गया है और आज तक चैनल पर जो भी काम कराया गया पीडीएफ आपको दे दिया गया है। लेक्चर को आप लोग अधिक से अधिक शेयर कर दें, अधिक से अधिक लोगों तक तो ये कंटेंट पहुंचाने का प्रयास करें। जो भी बेहतर मटेरियल और कंटेंट मार्केट में आपको मिलता है, आपका जो है ये कर्तव्य और दायित्व बनता है कि उन सभी पढ़ने वाले बच्चों में जो है कंटेंट को शेयर कर दें। चलिए, तो अंतर्राष्ट्रीय जो है निर्वाचन आज हम लोग देखते हैं, यानी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे क्या क्या नया जो है कौन कौन निर्वाचित हुआ। सबसे पहले इसमें है पराग्वे। पराग्वे के नए राष्ट्रपति बने हैं, ये 15 अगस्त 2023 की घटना है। सेंटियागो पेना ने पराग्वे के जो है नए राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण की, तो नाम है सेंटियागो पेना, ठीक है। तो ये श्री पेना जो है नेशनल रिपब्लिक एसोसिएशन जो है कोलोराडो पार्टी के नेता है। अब किसी किसी एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। देखिए, ये तो मान लीजिए पराग्वे के राष्ट्रपति कौन बने हैं, सेंटियागो पेना बने हैं। ये किस पार्टी से आते हैं, तो National Republic Association Colorado party से आते हैं। पराग्वे में जो है नए राष्ट्रपति के निर्वाचन हेतु 30 अप्रैल 2023 को चुनाव हुआ था। तो बस इतना सारा बात आप याद रखेंगे कि पराग्वे के नए राष्ट्रपति कौन बन गए, सेंटियागो पेना बन गए पराग्वे के नए राष्ट्रपति, जो किस पार्टी से आते हैं, National Republic Association Colorado party से आते हैं।
अगला देखिए, पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री, 9 अगस्त 2023 की बात है। पाकिस्तान के राष्ट्रपति आरिफ अलवी ने निवर्तमान प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ की सलाह पे पाकिस्तान की संसद के निचले सदन नेशनल असेंबली को क्या कर दिया, भंग कर दिया। तो 9 अगस्त को जो है पाकिस्तान के राष्ट्रपति आरिफ अलवी जो है प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ की सलाह पे क्या कर दिए, नेशनल असेंबली भंग कर दिए। परिणाम क्या हुआ, पाकिस्तान के निर्वर्तमान जो सरकार का कार्यकाल था निर्धारित समय से ही पहले क्या हो गया, ये समाप्त हो गया आपको। तो 5 वर्ष की अवधि पूर्ण होने के उपरांत जो है नेशनल असेंबली के कार्यकाल की समाप्ति की तिथि 12 अगस्त 2023 निर्धारित थी। खैर, अगले आम चुनाव के लिए आयोजन तक अनवरत जो है अनवर उल हक काकड़, अनवर हल उक काकड़ को कार्यवाहक प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। तो याद रखेंगे अभी पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री कौन है, अनवर उल हक काकड़। अगला नेपाल राष्ट्रपति चुनाव की बात करें तो ये 13 मार्च 2023 की बात है। नेपाल, नेपाली जो है कांग्रेस पार्टी, नेपाली कांग्रेस पार्टी के हैं रामचंद्र पौडेल। रामचंद्र पौडेल जो है नेपाल के राष्ट्रपति के पद के शपथ लिए थे। तो याद रखेंगे नेपाल के राष्ट्रपति कौन है, रामचंद्र पौडेल है, जो नेपाली कांग्रेस पार्टी से आते हैं। 2008 में नेपाल के गणतंत्र बनने के बाद वह देश के तीसरे राष्ट्रपति बने हैं। नेपाल पहले जो है राजतंत्र था नेपाल में, तो नेपाल 2008 में गणतंत्र बना था, तो ये तीसरे नंबर के राष्ट्रपति हुए। इन्होंने विद्या देवी भंडारी का स्थान लिया। इससे पहले विद्या देवी भंडारी वहां के राष्ट्रपति थे, अभी रामचंद्र पौडेल हैं। विद्या देवी भंडारी, ठीक है। 17 मार्च 2023 को जनता समाजवादी पार्टी के नेता राम सहाय प्रसाद यादव नेपाल के उपराष्ट्रपति चुने गए हैं, तो ये भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। नेपाल के उपराष्ट्रपति कौन है, तो राम सहाय प्रसाद यादव हैं, ठीक है। ये जनता समाजवादी पार्टी से जेएसपी से आते हैं, ठीक है, जबकि ये ने, नेपाली कांग्रेस पार्टी से आते हैं रामचंद्र पौडेल। तभी हम लोग देख रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय जो भी नई नई नियुक्तियां हुई हैं। अगला देखिए वियतनाम, ये 2 मार्च 2023 की बात है। वियतनाम राष्ट्रपति चुनाव हुआ 2023। वियतनाम में राष्ट्रपति पद के हेतु चुनाव संपन्न हुआ और चुनाव में जो है वो वैन थुओंग, वो वैन थुओंग जो है वियतनाम के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। इन्होंने गुमेन जुआन फुक का स्थान लिया। इससे पहले गुमेन जुआन फुक थे, अभी जो है वियतनाम के राष्ट्रपति कौन हो गए, वे जो है वे वन थुओंग, वे वन थुओंग यहाँ के राष्ट्रपति हो गए। तो थुओंग जो हो गए आपके वियतनाम के राष्ट्रपति हो गए। अगला है चीन के राष्ट्रपति की बात करी जाए तो शी जिनपिंग पुनः यही निर्वाचित हो गए हैं। मार्च 2023 में शी जिनपिंग तीसरी बार चीन के राष्ट्रपति बने हैं। शी जिनपिंग माओ जो है जेडांग के बाद चीन के सबसे ताकतवर राष्ट्रपति रहे हैं। शी जिनपिंग का कार्यकाल 5 वर्षों का है। तो याद रखेंगे शी जिनपिंग जो है फिर से चीन के राष्ट्रपति बन गए हैं।
नाइजीरिया राष्ट्रपति चुनाव 2023 संपन्न हुआ 25 फरवरी 2023 को। ठीक है, डेट याद रखने की कोई जरूरत नहीं है। नाइजीरिया में राष्ट्रपति के लिए चुनाव हुआ और चुनाव में वोला अहमद अदेनु अदेकुनले टिनबू 36.6% मत से विजय प्राप्त हुए। तो टिनबू जो है राष्ट्रपति बन गए कहाँ के? नाइजीरिया के। ठीक है, नाम बड़ा है। ठीक है, बोला अहमद अदेकुनले टिनबू। ठीक है, तो टिनबू क्या बन गए? नाइजीरिया के राष्ट्रपति। इक्वेटोरियल गिनी की प्रधानमंत्री की बात करें तो 1 फरवरी 2023 की बात है। मैनुअला रोका वोटे, ठीक है, मैनुअला रोका वोटे इक्वेटोरियल गिन्नी के प्रधानमंत्री बन गए। ठीक है, तो गिन्नी के प्रधानमंत्री कौन? इक्वेटोरियल मोनेरोला मोनिवेला रोका वोटे जो है इक्वेटोरियल गिन्नी के प्रधानमंत्री, नाम याद रखेंगे। गिन्नी की पहला महिला प्रधानमंत्री, ठीक है, तो ये इक्वेटोरियल गिन्नी की पहला महिला प्रधानमंत्री। अगला देखिए, बांग्लादेश राष्ट्रपति चुनाव है 2023। 2023 में मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति बने। तो ये जो है मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति बने हैं, ये बांग्लादेश के 22वें राष्ट्रपति हैं। साइप्रस की बात करें तो यहाँ भी राष्ट्रपति का चुनाव हुआ 2023 में। साइप्रस में राष्ट्रपति चुनाव हुआ और निर्दलीय प्रत्याशी थे जिनका नाम है निकोस क्रिस्टो डोला इडस। क्रिस्टो जो है निकोस क्रिस्टो डोला इडस, ये जो है किसके बन गए हैं? ये साइप्रस के राष्ट्रपति बने हैं। तो निकोस हो गए साइप्रस के। ठीक है, चेक गणराज्य के राष्ट्रपति चुनाव की बात करें तो यहाँ भी राष्ट्रपति चुनाव हुआ और नाटो सैन्य समिति के पूर्व अध्यक्ष नाम है पेट्रो पॉवेल। पेट्रो पॉवेल जो है चेक गणराज्य के राष्ट्रपति बन गए हैं, याद रखेंगे। इससे पहले मिलोस जो है जेमेन ये थे, तो मिलोस जेम, जेमेन के जो है जगह अब कौन आ गए हैं? पेट्रो पावेल। तो पावेल जो है बन गए हैं चेक गणराज्य के। न्यूजीलैंड में नए प्रधानमंत्री की नियुक्ति हुई अभी, क्रिस हिपकिंस न्यूजीलैंड के इकतालीसवें जो प्रधानमंत्री का पदभार ग्रहण किया, नाम है क्रिस हिपकिंस। तो क्रिस हिपकिंस बने हैं आपके न्यूजीलैंड के नए प्रधान। नाम ही नाम है तो आपको एक दो बार रिपीट करना होगा, फिर याद होगा, लेक्चर को एक दो बार देख लेंगे। क्रिस हिपकिंस ये जो है तत्कालीन प्रधानमंत्री जेसिंडा अर्डेन को त्याग पत्र के पश्चात ये ग्रहण किए। क्रिस हिपकिंस कहाँ के बन गए? न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री। अगला है नेपाल के नए प्रधानमंत्री, ये 26 दिसंबर 2022 की बात है। नाम है इनका पुष्प कमल दहल। ये पुष्प कमल दहल प्रचंड ये नेपाल के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं, पुष्प कमल दहल प्रचंड। बस इतना याद रखेंगे। ये जो है सीपीएन माओवादी दल के नेता हैं, ठीक है, ये सीपीएन माओवादी दल के नेता है, एक नज़र में इनको भी ध्यान रखेंगे। इससे पहले 2008 से 9 और 2016 तक नेपाल के प्रधानमंत्री रहे थे और फिर से नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल हैं। आयरलैंड प्रधानमंत्री तो तीसरे बार हो गए। आयरलैंड प्रधानमंत्री चुनाव 2022 की बात करें तो आयरलैंड की जो है संसद के निचले सदन ने लियो वर्डकर लियो वर्डकर को जो है प्रधानमंत्री बना दिया। आयरलैंड के प्रधानमंत्री हो गए लियो वर्डकर, ठीक है। ये इनका दूसरा कार्यकाल है। इससे पहले 2017 से 20 तक के आयरलैंड के प्रधानमंत्री रह चुके हैं। लियो वर्डकर भारतीय मूल के महाराष्ट्र के हैं, ठीक है। तो ये भारतीय मूल के हैं लियो वर्डकर, और लियो वर्डकर कहाँ के बन गए? आयरलैंड के प्रधानमंत्री। पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति नाम है डीना बोलुआटे। डीना बोलुआटे जो है पेरू की पहला महिला राष्ट्रपति हो गई। इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। तो डीना जो है बोलुआटे जो है पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति बन गई। इससे पहले वो देश की जो है फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट के रूप में भी काम की थी, वाइस प्रेसिडेंट बनी थी। अब ये राष्ट्रपति बन गई है डीना बोलुआटे, कहाँ की? पेरू की। फिजी आम चुनाव हुआ 2022 और फिजी में संसदीय आम चुनाव संपन्न हुआ। इसमें पीपुल्स अलायंस पार्टी के नेता हैं सीतिवेनी राबुका, ठीक है। सीतिवेनी जो है, सीतिवेनी राबुका ये प्रधानमंत्री के पदभार ग्रहण किया गया सीतिवेनी राबुका के द्वारा फिजी। मलेशिया की बात करें तो यहाँ पे अनवर इब्राहिम, अनवर इब्राहिम जो है मलेशिया के दसवें प्रधानमंत्री बने, ठीक है। इस पद पे इसने इस्माइल साबरी याकूब का स्थान लिया, ठीक है। तो मलेशिया आम चुनाव में मलेशिया के बन गए अनवर इब्राहिम। स्लोवानिया की बात करें तो नताशा पिक्र मुशर, नताशा पिक्र मुशर स्लोवानिया की प्रथम महिला राष्ट्रपति बनी है, ठीक है। तो स्लोवानिया की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? नताशा पिक्र मुशर। इस पद पे इन्होंने बेरूत पहोर का स्थान लिया, तो बस याद रखने की जरूरत नहीं है। नताशा पिक्र मुशर स्लोवानिया की प्रधानमंत्री। डेनमार्क आम चुनाव की बात किया जाए, डेनमार्क जो है आम चुनाव 2022 में ये भी हुआ। सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी इसमें विजय हुआ, सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी। नेता इसके हैं मेटे जो है फ्रेडरिक सेन, मेटे जो है फ्रेडरिक सेन इसके नेता हैं और यही जो है यहाँ के अब के बार जो है प्रधानमंत्री बने। तो मेटे फ्रेडरिक सेन जो है डेनमार्क के प्रधानमंत्री बने, इनका दूसरा कार्यकाल है, ठीक है। मेटे फ्रेडरिकसेन डेनमार्क दूसरी महिला और सबसे युवा महिला प्रधानमंत्री, ठीक है। तो दूसरी महिला प्रधानमंत्री बनी है, डेनमार्क की दूसरी महिला है और सबसे युवा जो है महिला प्रधानमंत्री है, तो याद रखेंगे मेटे फ्रेडरिकसेन, ठीक है। ये दूसरी महिला प्रधानमंत्री है और सबसे युवा भी है, कहाँ की? डेनमार्क की। अगला देखते हैं, तो ये आपका इस तरह से टॉपिक जो है, जो नियुक्तियाँ हुई थी और जो बहुत चर्चा में था, ये हम लोग फिनिश कर लिए। अब अगला टॉपिक हम लोग देखते हैं, इसमें एक और टॉपिक कवर करते हैं। इसके बाद ये आपका अंतर्राष्ट्रीय प्रकरण ही समाप्त हो जाएगा। जो भी अंतर्राष्ट्रीय आपदाएं आई, यहाँ से भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये हम लोग देख लेते हैं। और इसमें सबसे पहला है चक्रवात बिपरजॉय। तो बिपरजॉय के बारे में पढ़ते हैं। देखिए, 6 जून 2023 दक्षिण पूर्व अरब सागर में चक्रवात आया बिपरजॉय। तो कहाँ पे चक्रवात आया? दक्षिण पूर्व अरब सागर में। 2023 में अरब सागर में उत्पन्न होने वाला ये पहला चक्रवाती तूफान था। तो 2023 का अरब सागर में अगर बात करें तो ये पहला चक्रवाती तूफान है। नाम क्या है? बिपरजॉय। फर्स्ट साइक्लोन स्टॉर्म था अरब सागर में। 15 जून 2023 को इस चक्रवात ने सौराष्ट्र और कच्छ में लैंडफॉल भी किया था, ठीक है। इस चक्रवात तूफान का कुल जीवन काल तेरह दिन का रहा था, तेरह दिन तीन घंटे, तेरह दिन तीन घंटे तक प्रभावित किया था। नाम क्या है इसका? बिपरजॉय, ठीक है। अरब सागर के ऊपर मानसून के दौरान अत्यधिक गंभीर चक्रवाती तूफान श्रेणी के चक्रवातों का औसत जीवन काल छः दिन और तीन घंटे का है, ठीक है। ये तेरह दिन लगभग रहा था। बिपरजॉय का जीवन काल अत्यधिक गंभीर चक्रवाती तूफानों का औसत जीवन काल से दोगुना से भी अधिक है। अब देखिए, जनरली जो है तूफानों का छः दिन तक जो है इनका जीवन काल रहता है, ये तेरह दिन तीन घंटे तक रहा बिपरजॉय, ठीक है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार बिपरजॉय वर्ष 1977 के बाद उत्तरी हिंद महासागर में उत्पन्न होने वाले सबसे लंबी अवधि का चक्रवाती तूफान है, ठीक है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है, लंबी अवधि तक ये रहा था। इस चक्रवात का नाम बांग्लादेश के द्वारा सुझाया गया बिपरजॉय। बंगाली भाषा में बिपरजॉय का अर्थ होता है आपदा, ठीक है। तो बिपरजॉय इसका नाम रहा, ठीक है। तो पहला ही देख लिए बिपरजॉय, बांग्लादेश के द्वारा नाम सुझाया गया। अगला है माउंट मेरापी ज्वालामुखी। 11 मार्च 2023 को इंडोनेशिया के जावा द्वीप में ये ज्वालामुखी फिर से प्रस्फुटित हुआ और ये सक्रिय ज्वालामुखी है। ये इंडोनेशिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है, ठीक। नाम क्या है इसका? माउंट मेरापी। प्रशांत महासागर के रिंग ऑफ फायर वाले क्षेत्र में स्थित है। रिंग ऑफ फायर वाले क्षेत्र में आप देखेंगे तो ये रिंग वाला फायर वाला क्षेत्र, इसमें ज्वालामुखी हमेशा उद्गार होते रहता है और इसी में ये भी एक आपको स्थित है, ठीक है। कहाँ का है? इंडोनेशिया का है, ठीक है। तो याद रखेंगे माउंट मेरापी कहाँ है? इंडोनेशिया। माउंट मेरापी की ऊंचाई कितनी है? दो हजार नौ सौ ग्यारह मीटर। ये विशाल चट्टान से जो है निर्मित है, ठीक है। तो बस इतना बात याद रखेंगे। इंडोनेशिया में जावा द्वीप पे एक ज्वालामुखी अभी उद्गार हुआ जिसका नाम है माउंट मेरा मेरापी। हाइट इसका दो हज़ार नौ सौ ग्यारह मीटर। अगला है चक्रवात फ्रेडी। तो इक्कीस फरवरी 2023 को उष्णकटिबंधीय चक्रवात फ्रेडी ने पहली बार मेडागास्कर अफ्रीका तट पे लैंडफॉल किया था। तो ये फ्रेडी नाम से जो चक्रवात है कहाँ प्रभावित किया? तो अफ्रीका तट को लैंडफॉल जो है यहाँ पे करने का जिम्मेवार रहा। चक्रवात में देखेंगे तो मोजाम्बिक हो गया, Zimbabwe, Malawi, Madagascar, Zambia, Reunion, ये सब द्वीप पे देखा गया। फ्रेडी चक्रवात ऑस्ट्रेलिया के तट पे विकसित हुआ था और दक्षिण हिंद महासागर को पार करते हुए लगभग 8000 किलोमीटर दूरी तय करने के बाद मेडागास्कर में लैंडफॉल किया था। तो ये जो है उत्पन्न कहाँ से हुआ था? ऑस्ट्रेलिया के तट से, ठीक है, और ये कहाँ पहुंच गया आपका? मेडागास्कर तक, ठीक है। अब तक के इतिहास में सर्वाधिक दिनों तक चौंतीस दिन रहने वाला ये चक्रवात है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे फ्रेडी चक्रवात, ठीक है। प्रभावित इलाका का नाम भी एक नज़र में इनको भी ध्यान रखेंगे। नासा के अनुसार इस चक्रवात ने इतिहास के किसी भी दक्षिणी गोलार्ध में तूफान की तुलना में सबसे अधिक जो है संचित चक्रवात ऊर्जा होने का रिकॉर्ड बनाया है, ठीक है। उल्लेखनीय है कि संचित चक्रवात ऊर्जा एक ऐसा सूचक है जो किसी चक्रवात के जीवन काल के दौरान उससे संबंध पवन ऊर्जा की कुल मात्रा को मापता है। चक्रवात को बहुत गंभीर उष्णकटिबंधीय चक्रवात के रूप में वर्गीकृत किया गया है। 6 फरवरी 2023 को ऑस्ट्रेलिया मौसम विभाग द्वारा ब्यूरो ऑफ फ्रेडी का नाम दिया गया था। ये फ्रेडी हो गया। अगला है गैब्रियल, ये 11 फरवरी 2023 को देखा गया था। चक्रवात गैब्रियल न्यूजीलैंड में लैंडफॉल किया था। ये प्रारंभिक उष्णकटिबंधीय चक्रवात था जो न्यूजीलैंड में उष्णकटिबंधीय तूफान के रूप में परिवर्तित हो गया। 8 फरवरी 2023 को ऑस्ट्रेलिया मौसम ब्यूरो ने इस चक्रवात को गैब्रियल नाम दिया। गैब्रियल जो है ऑस्ट्रेलिया के द्वारा दिया गया है। इस चक्रवात को गंभीर श्रेणी तीन में वर्गीकृत किया गया है। ये चक्रवात उन्नीस सौ अड़सठ में आए चक्रवात गिसेले के बाद न्यूजीलैंड से टकराने वाला सबसे घातक चक्रवात था। चक्रवात के बाद न्यूजीलैंड राष्ट्रीय आपात का भी घोषणा किया था, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। गैब्रियल चक्रवात की वजह से न्यूजीलैंड में आपातकाल भी घोषित किया गया। न्यूजीलैंड इतिहास में आपात की तीसरी घोषणा है। अगला है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तुर्की और सीरिया में भूकंप। 6 फरवरी 2023 की बात है। दक्षिण और मध्य तुर्की और सीरिया में 7.8 तीव्रता का यहाँ पे अति भूकंप जो है, देखिए 6 से जनरली ऊपर होता है, इसको अति गंभीर के कैटेगरी में हम लोग रखते हैं। इसका रिएक्टर पैमाने पे 7.8 इसको देखा गया। भूकंप का अधिकेंद्र की बात करें इपिक सेंटर का, तो दक्षिण मध्य तुर्की में जो है गाजियाटेप शहर के पास स्थित था। इस भूकंप में दोनों देश को लगभग जो है संतावन हजार लोगों की मृत्यु हो गई। ये देख सकते हैं कितना भयानक भूकंप था, तीव्रता कितना ज़्यादा था इसका, सात दशमलव आठ, और इसके चलते संतावन हजार लोगों की मृत्यु हो गई। छह फरवरी 2023 को भारत सरकार द्वारा दोनों देशों में त्वरित राहत और बचाव अभियान ऑपरेशन दोस्त भी चलाया गया था। तो भारत के द्वारा जो है ये तुर्की और सीरिया भूकंप के लिए ऑपरेशन दोस्त प्रोग्राम चलाया गया था, ऑपरेशन दोस्त अभियान। भारत ने मलबे के नीचे फंसे लोगों की पहचान के लिए गरुड़ एरोस्पेस की ड्रोन जो है द्रोणी तथा डॉग स्काउट का भी प्रयोग किया था।
भारत ने राहत सामग्री और राष्ट्रीय रक्षा प्रतिक्रिया बल को भेजने के लिए सी सेवेंटी जो है ग्लोब मास्टर थर्ड विमान का सहारा भी लिया था। तो C seventy globe master third विमान के सहारे से यहाँ पे काम किया गया था। 2022 में रूस द्वारा यूक्रेन पर आक्रमण के दौरान भारत ने पड़ोसी देशों के भारतीय नागरिक को सुरक्षित निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा संचालित किया था। तो ये ऑपरेशन गंगा था और ये आपका ऑपरेशन दोस्त, ठीक है। चलिए, तो इस तरह से ये आपका राष्ट्रीय घटनाक्रम पूरा जो है अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम हम लोग जो भी प्रकरण होता है समाप्त होता है। अब जो है हम लोग बात करेंगे अर्थव्यवस्था पे, ठीक है। तो हम लोग आर्थिक परिदृश्य पे अगले लेक्चर में बिल्कुल सेपरेट बात करेंगे, ठीक है। और आर्थिक गतिविधियों में सब बात होगा, आपको बजट पे बात होगा, आर्थिक सर्वे पे बात होगा, साथ साथ जो भी राजकोषीय घटनाक्रम है इस सब पे आपको बात किया जाएगा। चलिए, तो इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।